लद्दाख में भारत और चीन के बीच तनाव अपने चरम पर है। दोनों ही देशों के हजारों सैनिक आमने-सामने हैं। चीन के सरकारी मीडिया ने दावा किया है कि पीपुल्स लिबरेशन आर्मी यानी पीएलए ने भारत से लगी सीमा पर ड्रोन से लेकर अत्याधुनिक तोपें तैनात की हैं और उसके सैनिक भारत के किसी भी हमले का जवाब देने के लिए तैयार हैं। उधर चीनी सेना की ही एक रिपोर्ट चीनी मीडिया के दावे की पोल खोलकर रख देती है। चीन की पीपुल्स लिबरेशन आर्मी ने स्वीकार किया है कि उसके 20 फीसदी सैनिक जंग के लिए अनफिट हैं और मास्टरबेट करते हैं। 2017 में आई चीनी सेना की रिपोर्ट में कहा गया था कि 20 फीसदी चीनी सैनिकों का वजन जरूरत से ज्यादा है और वे युद्ध के लिए अनफिट हैं। चीन की सेना ने अपने सैनिकों की आदत में सुधार के लिए कई निर्देश भी दिए थे। पीएलए ने अपने सैनिकों से ज्यादा वीडियो गेम नहीं खेलने, स्मार्टफोन का इस्तेमाल कम से कम करने और मास्टरबेट कम करने के लिए कहा था। पीएलए ने अपने सैनिकों की बुरी आदतों को देख मजबूरन अपने मुखपत्र पीपुल्स लिबरेशन डेली में इन सिद्धांतों को प्रकाशित किया था। हालात यहां तक थी कि एक शहर में 57 फीसदी सैनिक टेस्ट में फेल हो गए थे। चीनी सेना ने कहा कि ज्यादा बैठने की वजह से 8 फीसदी सैनिकों के स्क्रोटम में एक वेन काफी लंबी हो गई है। पीएलए ने कहा कि यह लंबे समय तक कंप्यूटर गेम खेलने, बहुत ज्यादा मास्टरबेट करने और अभ्यास कम करने की वजह से भी हुआ है। चीनी सेना के टेस्ट में 25 फीसदी सैनिकों के अनफिट होने के पीछे अत्यधिक शराब पीना भी शामिल है। इसके अलावा कई सैनिक खराब डाइट की वजह से भी अनफिट साबित हुए। चीनी सेना ने कहा कि 46 फीसदी सैनिक विजन टेस्ट में फेल हो गए। ये लोग अपने फोन पर चिपके रहते हैं। बहुत ज्यादा स्क्रीन देखने से उनकी नजर कमजोर पड़ गई है। पीएलए ने कहा है कि सैनिक बहुत ज्यादा जंक फूड खाते हैं और इसकी वजह से टेस्ट में फेल हुए हैं। गंदा पानी पीने की वजह से उन्हें साइनस की भी दिक्कत है।